इस वीडियो में हम ved vyas, आप सभी ved vyas जी को तो जानते ही होंगे, इतनी बड़ी जो महाभारत है उसके रचयिता ved vyas कहा जाता है। ये पारंपरिक रचयिता हैं, हालाँकि भट्ट सारथी को भी महाभारत का रचयिता माना जाता है। चलिए देखते हैं, इस पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि कई बार टीचर्स दे देते हैं कि इन पर लिखो उन पर लिखो, इसलिए जैसे चंद्रशेखर आज़ाद पर एक बार दिया था, महात्मा गांधी पर एक बार रेल यान पर दे दिया था संस्कृत भाषा में निबंध, और ved vyas पर भी आ सकता है, तो आप इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसको आप पॉइंट वाइज देख लीजिएगा, ये फर्स्ट है, ये सेकंड पॉइंट है, ये थर्ड पॉइंट है, इस प्रकार पॉइंट। तो देव व्यास हिंदू परंपराया कश्चन प्रमुख। देव व्यास हिंदू परंपरा में कुछ मतलब थोड़े बहुत प्रमुख हैं। भारतस्य महाभारतस्य रचनाकार भगवान व्यास। महाभारत के रचनाकार भगवान व्यास हैं। व्यास अस्ति भी आप लगा सकते हो चाहो तो, नहीं तो इतना भी सेंटेंस पूरा हो रहा है कि महाभारत के रचयिता भगवान व्यास हैं और हिंदू परंपरा में थोड़ी बहुत इम्पोर्टेंट है। वेदानां विभाग अनेन कृत इत्यतः ved vyas इति एतस्य नाम। जो क्या है, जो वेदा वेदों के कई विभाग हैं, यानी आप विभाग समझते हैं ना, सेक्शन है। अनेन कृत इतर इत्यतः ved vyas, उन्हीं में से ved vyas में उन्हीं की रचना की। द्वीपे अस्य जन्म अभवत् यतः कृष्ण द्वैपायन इत्यपि एतस्य नाम। उनका कहाँ जन्म हुआ था? उनका द्वीप पर जन्म हुआ था और उस द्वीप का नाम है कृष्ण द्वैपायन द्वीप। नेक्स्ट देख लेते हैं। एतस्य पिता पराश पराशर मुनि और माता थी सत्यवती। अब देखिए आप इसको दो सेंटेंस में बना सकते हैं कि एतस्य पिता परशुराम आसीत और माता सरस्वती आसीत। तो इस प्रकार दो वाक्य भी बना सकते हैं। उनके पिता पराश मुनि थे और सत्यवती उनकी माता थी, पराशर मुनि। व्यासस्य यानी व्यास की शैली अपि वाल्मीकि इव सरल एव। जो व्यास की शैली थी यानी लिखने की एक शैली होती है, आप सभी जानते होंगे शैली का अर्थ, तो वो वाल्मीकि की ही तरह, यहाँ पे क्या बोला जाता है, सरल ही, वाल्मीकि की तरह ही सरल थी। वाल्मीकि ने महाभारत वो रामायण लिखा है जैसे कि आप सभी जानते होंगे, और जो ved vyas थे उन्होंने महाभारत की रचना की है। यहाँ पे ये महाभारत इसकी रचना की है। महाभारत अभी आधिक्येन अनु महाभारत भी अधिक्येन अनुष्टुप्छन्दसा, तो ये अपि यानी होता है भी, अनुष्टुप अनुष्टुप छंदसा एव उपनिबंधम आसीत। हालांकि ये क्लियर नहीं लिखा हुआ है, लिखा साफ है, लेकिन यहाँ पे जो शाह है वो ऐसा वाला आना था, तो आप देख लीजिएगा, इसलिए मुझे थोड़ा डाउट लग रहा था इसमें। तो जो उन्होंने ये रचना की है वो बंधित है, जो महाभारत वो अलग-अलग वाक्य यदि आप देखेंगे तो अठारह वर्ष हैं महाभारत में, उसमें से एक है भीष्म व-, भीष्म वर्ष, भीष्म वर्ष, उसी को गीता कहा जाता है। महर्षि पराशरस्य पुत्र, तो ये तो वही सेंटेंस लिखा है कि भगवान देव दे ved vyas महर्षि पराशरस्य के पुत्र थे। तो वही बात हो गई कि आप पहले पिता के बारे में बताएं फिर पुत्र के बारे में कि इनके पुत्र थे फिर इनके पिता थे। तो आप ये सेंटेंस चाहें तो लिख सकते हैं, नहीं तो हटा दीजिए। बड़ा करने के लिए आप लिख सकते हैं। एषः कैवर्त राजस्य पातिल पुत्रय सत्यवत्या गर्भे जन्म प्राप्तवान। उनका, उनका जन्म कहाँ पे होता है? तो कैवर्त राजस्य। उसको लिख सकते हैं कि वो, अ, सत्यवता जब कैवर, कैवर्त राज्य में थी तब उनका प्राप्तवान यानी जन्म प्राप्त हुआ। एषः कश्चन अलौकिक शक्ति संपन्न महापुरुष। एषा यानी यहाँ पे, अम, उनके बारे में बात हो रही है, वाल्मीकि के बारे में, कि वो थोड़ी बहुत आलोक, अलौकिक थे, शक्ति संपन्न एक महापुरुष थे। अपि च महानायकारक पुरुष आसीत्, तो वो एक महानायक पुरुष भी थे। तो I hope आपको समझ आया होगा। इसको आप बहुत आसानी से ऐसे पॉइंट वाइज बना सकते हैं। इसको फर्स्ट बोल दीजिए, इसको सेकंड, और चले तो ये थर्ड हो जाएगा अपना, ये फोर्थ, ये फिफ्थ, और इसी को आप एक और बना लेंगे, ये सिक्स्थ, सेवन्थ, एट, नाइन, टेन, और ये इलेवन, ये इलेवन होगा, और ट्वेल्व। तो टोटल बारह सेंटेंस है यहाँ पे। तो I hope आपको समझ आया होगा। So at last thanks for watching the video. Please इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।